जय guruji. वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम नया satsang वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए और फिर आप गुरु की महिमा और उनके अनेकों चमत्कारों के बारे में सुने, वो भी संगत की जुबानी। जय guruji. आज मैं आप सबके साथ जो satsang शेयर करूंगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे satsang हमारे साथ शेयर करते रहें। आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेज सकते हैं या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ छोटी सी विनती है, जब भी आप satsang रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज का satsang शिवानी आंटी जी का है और आंटी जी सहारनपुर से हैं। चलिए आज का ये satsang हम आंटी जी के शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही सुंदर satsang शेयर करा है आंटी जी ने। जैसा आंटी जी ने satsang हमारे साथ शेयर करा है वैसे ही आप सबके साथ इस satsang के माध्यम से साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत satsang के अंत तक बने रहना और satsang को बहुत ध्यान से सुनना और satsang को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि satsang सुनने वाले का भी कल्याण होता है और satsang करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज satsang सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाए। चलिए satsang शुरू करते हैं। जय guruji.
जय guruji संगत जी। So today I am sharing my second satsang and जो मेरा फर्स्ट satsang था उसमें मैंने अपनी जर्नी शेयर करी थी कि मैं कैसे guruji से कनेक्ट हुई थी। तो मतलब मैं मेरे एक फ्रेंड के थ्रू ही guruji से कनेक्टेड हुई थी। तो मैं थोड़ा सा बता देती हूँ स्टार्टिंग में, मतलब जब मैं guruji के बारे में जब मुझे मेरे फ्रेंड ने बताया इन 2022 7 जुलाई, तो तब मेरे को मतलब वही मेरे को नहीं बिलीव हुआ था और मैं बोल रही थी guruji के बारे में कि यार तुम कहाँ से किसी के ऊपर ऐसे बिलीव कर सकते हो ये वो। तो उसने बोला मेरे को कि यूट्यूब पे एक बार तुम guruji satsang के नाम से सर्च करो और एक बार तुम देखो। तो फिर उसके बाद मैंने एक satsang सुना guruji का और उसके बाद मैं ऐसे कनेक्टेड फील करती गई guruji से और फिर मतलब मैं satsang सुनती रहती थी और ज़्यादा अटैच्ड फील करती थी। और उसके बाद से मेरी जर्नी guruji ने अपने साथ स्टार्ट कर ली थी इन my conscious mind. वैसे तो मुझे नहीं पता कि पता नहीं कितने जन्मों से guruji ने अपने साथ जोड़ा हुआ है। तो जैसे guruji बोलते थे कि जब मैं मतलब guruji जब लाइफ में आते हैं तब लाइफ का सबसे बुरा पीरियड चल रहा होता है, तो वो भी मेरी लाइफ का सबसे वर्स्ट टाइम चल रहा था। मेरी लाइफ में कुछ लोग थे जो शायद मेरे लिए और मेरी लाइफ के लिए बहुत नेगेटिव थे, तो guruji ने उन सब लोगों को मेरी लाइफ से दूर किया और मेरे अंदर भी, मेरे नेचर में बहुत सारे, मेरे बिहेवियर में इतने सारे उन्होंने सुधार किए, मुझे एक अच्छी राह दिखाई। अभी भी मैं नहीं बोलूँगी कि I am perfect, but हाँ, पहले से बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है मेरे बिहेवियर में। अब मैं जितना गुस्सा पहले करती थी उतना गुस्सा नहीं करती हूँ। और पहले मेरे पापा के डेथ के बाद मैंने सब कुछ छोड़ दिया था, पूजा पाठ, और गुरुजी फिर से उस रास्ते पे लेके आए हैं। जबकि मेरे मम्मी पापा बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल थे, तो उन्होंने हम लोगों को यही संस्कार दिया, तो हमने बहुत बहुत ज़्यादा मतलब पूजा पाठ की है। मैं भी एक टाइम पे हर ट्यूसडे सैटरडे सुंदरकांड करती थी, सुबह शाम पूजा करती थी, नहीं शाम तो नहीं बट हाँ सुबह हमेशा पूजा करती थी। तो फिर बीच में मैंने ये सब छोड़ दिया था और गुरुजी के आने के बाद फिर धीरे धीरे गुरुजी मतलब सब खुद कराने लग गए, अपने आप से फिर सब कुछ होने लग गया है। अब जैसे सुबह और शाम की पूजा मंत्र जाप गुरु पाए खुद कराते हैं, तो मैं उनको गुरु पाए बोलती हूँ प्यार से। तो संगत जी, मैं अपना एक सत्संग शेयर करना चाहूँगी जिसमें कि मतलब अभी 2024 न्यू ईयर पे मेरे को ना मतलब यहाँ पर ना सहारनपुर में सत्संग बहुत कम ही होते हैं, मतलब होते होंगे, मैं नहीं जानती ज़्यादा संगत को ना, तो मेरे को पता नहीं लग रहा था। तो मैं गुरुजी से डेली प्रेयर कर रही थी कि गुरुजी प्लीज़ सत्संग में बुलाओ ना बुलाओ ना। तो अचानक से मेरे पास एक अंकल का मैसेज आता है सत्संग के लिए, तो 3 जनवरी को, तो फिर मैं वहाँ पे सत्संग में जाती हूँ। तो ना उससे पहले मैं 2 सत्संग अटेंड कर चुकी थी और मुझे ना हमेशा ना गुरुजी की गद्दी के बिल्कुल सामने बैठने के लिए मतलब प्लेस मिलता था। तो वहाँ पर मुझे ना जब मैं 3 जनवरी को वहाँ पर सत्संग में गई तो मुझे थोड़ा पीछे स्पेस मिला। तो पता नहीं मेरे को ना अचानक से अपने माइंड में मेरे ये आया कि ना गुरुजी आप मुझसे नाराज़ हो क्या जो आपने मुझे पीछे बैठने के लिए स्पेस दिया, प्लीज़ ऐसा मत करो ना। तो आप ये कह के मैं तो भूल गई और मैं सत्संग में आराम से बैठ गई। तो लास्ट में जब सत्संग का लास्ट चल रहा था, जब शुक्राना चल रहा था, तो मतलब जो गुरुजी की गद्दी थी उसके सामने पास में जो स्वरूप लग रहे थे वहाँ पर तो मतलब नॉर्मल, और जहाँ पर मैं बैठी हुई थी पीछे की साइड वहाँ पर मतलब एक हॉल टाइप्स था पीछे, तो वहाँ पर मैं बैठी हुई थी और मेरे जस्ट सामने गुरुजी का वाइट चोले वाला स्वरूप था और उस स्वरूप से शहद वर्षा हुई साक्षात मेरे सामने, खाली उस स्वरूप से। और वहीं पर ही एकदम से लाइट ब्लिंक हुई और एक बलून फूटा बिल्कुल जस्ट वहीं पर ही। तो मतलब मेरे को मेरे क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि गुरुजी ने मुझे आज इसलिए यहाँ पे बिठाया था। तो गुरुजी एकदम से मतलब उन्होंने क्लियर कर दिया कि देख तेरे को इसलिए यहाँ पे बिठाया था। तो जय गुरुजी, शुक्राना Guruji, I love you so much गुरुपाए, आप सब कुछ हो, I love you the most गुरुपाए। और हाँ, मैं एक और सत्संग शेयर करना चाहूँगी कि ना मतलब अभी ऐसे एक महीना हो गया होगा इस सत्संग को, तो ना मेरे को ना मतलब गुरुजी हमेशा बटरफ्लाई के रूप में दर्शन देते थे, सुबह कभी शाम को मतलब देते रहते थे। जैसे मैं नॉर्मली सुबह मंदिर जाती हूँ तो तब भी मुझे बटरफ्लाई दर्शन हो जाते थे। तो अभी ना काफ़ी दिनों से हो नहीं रहे थे। तो मैं मंदिर में जैसे थी तो मेरे ना माइंड में आया, मैं कह रही हूँ कि गुरुजी आप मुझसे नाराज़ हो क्या गुरुपाए, आप मुझे बटरफ्लाई दर्शन भी नहीं दे रहे हो आजकल। और ये कह के मैं घर आ गई और उस दिन थर्सडे भी था।
तो ना अचानक से ना पता नहीं क्या हुआ मेरे को, जैसे मैं ना बैठी हुई थी और अपने फ़ोन का ना कवर मैं ऐसे नॉर्मली ओपन क्लोज ओपन क्लोज ऐसे कर रही थी। तो ओपन किया मैंने, तो उसमें ना एक बार ना मैं satsang में गई थी एक, तो वहाँ से मुझे एक रोज़ पेटल्स मिली थी थोड़ी सी ना, तो वो मैंने ना ऐसे कवर में डाल दी थी। तो ना अचानक से मैंने वो देखी और मैंने देखा कि वो पेटल्स बिल्कुल बटरफ्लाई के शेप में हैं, मतलब एग्जैक्ट ऐसे लग रहा था जैसे कोई बटरफ्लाई हो। तो ना मतलब वो देख के मैं तो ऐसे शॉक्ड, मैंने कहा यार ये तो बिल्कुल बटरफ्लाई और दिख रही है। और मैं guruji को बोल भी रही थी कि आपने बटरफ्लाई दर्शन नहीं दिए इतने दिनों से। फिर वही हमारा ह्यूमन माइंड ऐसे चलता है ना, तो मैंने सोचा कि ना guruji अगर सच में आपने बटरफ्लाई दर्शन दिया तो एक बार मैं ना किसी और के मुँह से भी सुनवा दो। तो मैंने अपनी भाभी को बोला, मैंने कहा भाभी देखना ज़रा। तो संगत जी मतलब वहाँ पर जैसे ही मतलब मैंने अपनी भाभी से ना एकदम से ऐसे पूछा, मैंने कहा भाभी देखना आपको इसमें कुछ नज़र आ रहा है इन पेटल्स में। तो उन्होंने ऐसे एकदम से बोला कि हाँ ये तो बटरफ्लाई लग रही है बिल्कुल। तो मैंने कहा हाँ जी ये बटरफ्लाई रूप में ही guruji ने दर्शन दिया। और मैं बस वहाँ पे बिल्कुल ऐसे मतलब यार जय guruji आप तो मतलब गुरु भाई सच में ना जो हमारे माइंड में आए कुछ भी आप सब उसको एकदम से ऐसे मतलब एकदम से पूरा कर देते हो सारी विशेज़ को जो भी होती हैं। Thank you thank you thank you गुरु भाई, शुक्राना गुरु भाई अपनी बच्ची की लाइफ में आने के लिए और इतना सब कुछ, इतनी खुशियाँ बख्शने के लिए। और गुरु भाई अभी मतलब संगत जी मेरी लाइफ में एक satsang होने वाला है guruji की कृपा से, मैं ये बोलूँगी, मतलब अभी चल रहा है, तो आप लोग प्लीज़ मेरे लिए प्रेयर करो कि वो satsang में अपना बहुत बड़ा, मेरी लाइफ का सबसे बड़ा satsang होगा, वो मैं जल्दी से शेयर करूँ। और हाँ जी एक और satsang मैं आपको बताना चाहूँगी, मेरी एक कज़न सिस्टर है, तो वो अपनी फैमिली प्रॉब्लम्स की वजह से थोड़ा परेशान रहती थी। तो मैंने उनको guruji के बारे में बताया, तो ना वो ना मतलब guruji को वो भी मंत्र जाप करने लगी एंड ऑल। तो ना काफ़ी टाइम हो गया, 3-4 मंथ हो गए थे, तो उनके पास ना स्वरूप नहीं था guruji का कोई। तो मैं उनको बोल रही थी कि आप आ जाओ एक बार घर, तो आपको ना मैं मतलब स्वरूप देना है मेरे को guruji का। तो वो आ ही नहीं पा रही थी काफ़ी टाइम से। तो ना मतलब मैं फिर ये अब एट the end मैंने सोचा कि ना मैं ना ऑनलाइन उनको सेंड कर देती हूँ। तो मैंने उनसे उनका एड्रेस वगैरह सब कुछ ले लिया घर का कि मैं आपको सेंड कर रही हूँ। अब जैसे ही उन्होंने मेरे को एड्रेस दिया, शाम में ही उनका मेरे पास मैसेज आता है कि ना मैं ना घर आ रही हूँ कल। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत बढ़िया है, चलो ठीक है, अब मैं सेंड नहीं करूँगी ऑनलाइन, आप घर आ जाओ, मैं आपको घर पे ही दूँगी। तो वो घर आ जाती हैं और मैंने फिर वो लिया, मतलब उनके लिए मैंने स्वरूप जो कराया था प्रिंट आउट, तो मैंने उनके लिए वो उनको दे दिया। तो ना हाँ मैं ये सोच रही थी एक और चीज़, तो मैं ना पूजा करते हुए ना मेरे माइंड में अपने आप से आ रहा है कि ना उनको ना रेड चोले वाला स्वरूप देना है, रेड चोले वाला स्वरूप देना है, माइंड में ऐसे हिट कर रहा है जैसे कोई बोल रहा है बार बार।
तो ना फिर मैंने वही रेड छोले वाला स्वरूप उनको दिया। तो फिर वो लेके गई। तो ना अपने घर जब वो गई तो उनका मेरे पास फ़ोन आता है कि मतलब वो गवर्नमेंट जॉब करती हैं, तो ना उनकी ना काफ़ी टाइम से ना सैलरी नहीं आ रही थी, कुछ प्रॉब्लम था उनका, तो कुछ इशू चल रहा था। तो वो मेरे को बोलती है कि अभी मतलब जैसे रात में गुरुजी उनके घर पे गए हैं और नेक्स्ट डे उनका वो इशू सॉल्व हो जाता है और सुबह ही उनकी वो जो मतलब इतने दिनों से जो इतने मंथ से उनकी सैलरी नहीं आ रही थी, रुकी हुई थी, वो सारी सैलरी आ जाती है। तो वो बड़ी खुश थी। मतलब गुरु भाई इतने प्यारे सत्संग एकदम से करते हैं ना। और उनकी बेटी थोड़ी मतलब काफ़ी टाइम से बीमार चल रही थी, उसके ऊपर कुछ नेगेटिव एनर्जी वगैरह थी। तो उसकी गुरुजी ने उनके सपने में आके उनको उसकी मेडिसिन बताई कि तुम उसको ये मेडिसिन दो, और वो जो मेडिसिन है वो भी नॉर्मली ऐसी बिल्कुल जिसके लिए हमें कहीं बाहर जाना ना पड़े, बिल्कुल घर में अवेलेबल होती है हमारे पास 24/7। तो उन्होंने ऐसी मेडिसिन बताई उनको और उससे उसकी सारी जो मेडिसिन डॉक्टर की चल रही थी वो सारी बंद हो गई और अभी वो बिल्कुल सही है, उसकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आई हैं और वो बिल्कुल परफेक्टली ऑल राइट है लड़की। तो ये सब गुरुजी का ही करिश्मा है, वही कर सकते हैं, उनके अलावा कोई नहीं कर सकता। जय गुरुजी, शुक्राना Guruji, I love you so much Guru भाई। और ऐसे पता नहीं कितने छोटे छोटे सत्संग होते हैं जो तो मतलब पूरे दिन होते ही रहते हैं कि मतलब मैं तो 24 घंटे मेरा तो यही रहता है, गुरु भाई ये खाने का मन कर रहा है, गुरु भाई वो खाने का मन कर रहा है। मैं तो सारी बातें उनसे करती हूँ। अब मैं उनको अपने पापा मानती हूँ, तो जैसे हम अपने पापा से सारी बातें शेयर करते हैं ऐसे ही मैं उनसे अपनी सारी बातें शेयर करती हूँ। तो जैसे मैं, और मेरे साथ ये होता है कि ना संगत जी, जैसे मैं बोलती हूँ ना कि गुरु भाई मेरा ये खाने का मन है, तो एकदम से ना मतलब वो चीज़ ना कहीं ना कहीं से आ जाएगी, चाहे मतलब वो कहीं से भी आए। और मतलब मेरे साथ हमेशा ऐसा होता है। और जैसे मतलब मेरे को हेयर कट चाहिए कोई, या फिर मेरे को सैलून जाना है, मतलब संगत जी सच में मैं तो कुछ भी गुरुजी के साथ लेके जाती हूँ, गुरु भाई आप चलो और आपने कराना है, तो ना वो चीज़ ना इतने अच्छे से और इतनी मतलब वो बिल्कुल वैसी होती है जैसी मेरे को चाहिए होती है, बिना कुछ सोचे बिना कुछ प्लान किए। तो वो सब गुरुजी अपने आप कराते हैं। जय गुरुजी, शुक्राना Guruji, I love you so much Guruji. जल्दी से अपना अपने अपना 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 इतना प्यारा सा मतलब कि मेरी लाइफ में वो जिस चीज़ के लिए मैं वेट कर रही हूँ, जो मेरी लाइफ का सबसे बड़ा सत्संग होगा शायद से, तो वो जल्दी से हो और मैं जल्दी से वो बहुत बड़ा सत्संग शेयर करूँ। मैं उसके लिए वेट कर रही हूँ, मुझसे वेट नहीं हो रहा है, तो प्लीज़ करो भाई जल्दी से करो। I love you so much Guru भाई, I love you the most Guru भाई। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे और आंटी जी अपना नाम और लोकेशन गुप्त रखना चाहती हैं, जिसका हम दिल से सम्मान करते हैं।
जय गुरुजी, जय गुरुजी संगत जी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मैं आज अपना पहला सत्संग शेयर कर रही हूँ, क्योंकि पहले मुझे पता नहीं था। जब भी मुझे गुरुजी के मैसेज आते थे तो उसमें ये गुरुजी का लिखा होता था कि शुक्राना कर। तो मुझे पहले पता नहीं था, मुझे पिछले हफ्ते ही मैंने सत्संग में सुना कि शुक्राना करने का मतलब है अपना सत्संग शेयर करना। तो अब तो जो मुझे मैसेज आ रहे थे 2-4 दिन से, उसमें तो सीधा सीधा लिखा था कि सत्संग शेयर कर। तो आज मैं अपना पहला सत्संग शेयर कर रही हूँ। संगत जी, अगर मेरे से कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ़ करें, मेरे गुरुजी मुझे माफ़ करें। मैं सिर्फ ये शुक्राना आज सत्संग अपना कर रही हूँ कि गुरुजी की बहुत ब्लेसिंग है मुझ पर। आज मैं अगर ज़िंदा हूँ तो गुरुजी की वजह से। बहुत परेशानी आई, गुरुजी ने संभाला और अब भी संभाल रहे हैं और आगे भी संभालेंगे। एक साल पहले मैं गुरुजी को नहीं जानती थी, किसी के थ्रू मुझे शहद प्रसाद और जल प्रसाद मिला। और मैं तब तक नहीं जानती थी कि कौन से गुरु हैं, कौन हैं। फिर उन्होंने ही मुझे अपने घर पर सत्संग पे बुलाया, तब मैंने देखा, तब मुझे पता चला ये शुक्राना गुरुजी हैं। और तब से, और मुझे पहली बार ही उनसे स्वरूप भी मिल गया जिसमें गुरु नानक देव जी हैं और शिव जी भी साथ हैं गुरु जी के। तो तीनों रूप उनके जो हैं वो मेरे पास हैं और तब से गुरु जी की ब्लेसिंग्स मेरे साथ हैं। उसके बाद जल्दी जल्दी गुरु जी ने सत्संग भी अटेंड करवाए मुझे। और जब मैं चंडीगढ़ अपनी सेहत की वजह से गई थी डॉक्टर को दिखाने और वहाँ से कुछ काम था, तो वहीं से गुरुजी ने किस तरह से उनकी क्या महिमा थी, किसी तरह से उन्होंने मुझे डुगरी मंदिर भी पहुंचा दिया। और संगत जी, मैं पहली बार डुगरी मंदिर गई, मुझे पता ही नहीं था कि डुगरी मंदिर सिर्फ पहले इतवार को खुलता है। और उस दिन हम शनिवार शाम को वहाँ पहुँचे, तो वहाँ जब हम गए तो मंदिर बंद था। तो मुझे लगा कि ये मंदिर है, ये तो घर जैसा दिख रहा है कुछ। तो वहाँ पे जो संगत आई हुई थी, सेवादार थे, उन्होंने कहा कि यही मंदिर है। फिर उन्होंने हमें पूछा कि आप पहली बार आए हो? हमने कहा हाँ, हम पहली बार आए हैं, हमें कुछ भी नहीं पता यहाँ पे क्या है। तो उन्होंने कहा कि यहाँ रहने के लिए जगह नहीं है, आप वहाँ गुरुद्वारे में जाके रहो। तो हम वहाँ पे रहे। उन्होंने कहा अगर वहाँ खाना नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पे आ जाना, यहाँ संगत के लिए, सेवादारों के लिए लंगर बन रहा है, लंगर प्रसाद रात को, तो आप यहीं पे आके खा लेना, तो उसके बाद अब रहना वहीं पे। तो हमें पास ही 1 किलोमीटर थोड़ा पीछे जाके हमें गुरुद्वारा मिल गया रहने के लिए। फिर हम वापस आए और गुरुजी ने रात को ही लंगर प्रसाद हमें बख्शा। और उसके बाद हम सुबह, उन्होंने कहा जल्दी आ जाना दर्शन करने के लिए, रश हो जाएगा सुबह। और हमें कोई पता नहीं था कि वो पहला संडे था। और हमें मतलब गुरुजी ने इस तरह से खुद हाथ पकड़ के वहाँ बुलाया और मेरी पूरी फैमिली को ब्लेस किया। मेरे अंकल, मेरे दोनों बच्चे मेरे साथ थे। और उसके बाद हम उस दिन संडे को हमने दर्शन किए, लंगर प्रसाद खाया। और मुझे उस टाइम तक पता नहीं था कि गुरुजी तितली रूप में दर्शन देते हैं। और संगत जी, जब मैं वहाँ पे लंगर ग्रहण कर रही थी तो येलो कलर की तितली मेरे ऊपर से, मेरे प्लेट के ऊपर से होकर बाएं से दाएं, दाएं से बाएं आसपास चक्कर लगाए। तो मैंने अपनी बेटी से कहा, मैंने कहा देख कितनी प्यारी तितली है, मैंने कहा तूने देखी येलो कलर की तितली मेरे आसपास उड़ रही है? कहती मम्मा मैंने नहीं देखी। थोड़ी देर के बाद वो फिर तितली आई, फिर मुझे बोलती, बेटी बोलती मम्मा हाँ देखो कितनी प्यारी बटरफ्लाई है ये। और फिर पता नहीं चला संगत जी वो बटरफ्लाई कहाँ गई। और मुझे बाद में पता चला कि गुरुजी बटरफ्लाई के रूप में हमेशा साथ रहते हैं। वो मेरा पहला अनुभव था जब मुझे लगा कि गुरुजी मेरे साथ हैं।
उसके बाद मुझे ये लगा कि नहीं, अब मुझे कुछ नहीं होगा, अब गुरुजी मुझे संभाल लेंगे, क्योंकि मुझे सेहत की बहुत प्रॉब्लम है। डॉक्टर यहाँ पे जवाब दे चुके थे और मैं बिल्कुल हार चुकी थी, क्योंकि मेरी किडनीज और लीवर ख़राब है और मुझे ट्रांसप्लांट करने के लिए बोला हुआ है डॉक्टर ने, जो मैं नहीं करवा रही हूँ। उसकी वजह से मेरी सेहत बहुत ख़राब रहती थी। लेकिन अब गुरुजी के आशीर्वाद से मैं थोड़ा ठीक हूँ। अब मैं खाना भी खाती हूँ, चलती फिरती भी हूँ। अब मुझे धीरे धीरे असर उसका अच्छा मतलब असर हो रहा है। दवाई भी खाती हूँ तो वो लग जाती है, लेकिन अब मैंने खुद ही दवाइयाँ कम कर दी हैं और मैं ज़्यादा जल प्रसाद ही लेती हूँ और गुरुजी का जो प्रसाद चढ़ाया हो वो खाती हूँ। या जहाँ भी मुझे कहीं इनविटेशन आता है तो मैं वहाँ चली जाती हूँ satsang में। उसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। नहीं तो पहले मेरा जो जीवन था, जो मेरी लाइफ थी, बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी संगत जी। मैं आपको बता नहीं सकती मेरे और मेरे घर के क्या हालात थे। आज भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, लेकिन मुझ में फ़र्क पड़ा है। मैं पॉजिटिव होती जा रही हूँ और उन चीज़ों को मैं फेस कर पा रही हूँ क्योंकि गुरुजी मेरे साथ हैं। गुरुजी अब भी यही मुझे मैसेज आता है उनकी, मैं तेरे साथ हूँ, विश्वास कर, घबरा मत, जो जो तेरे साथ हुआ है गलत वो सब मैं देखूंगा, तो चिंता छोड़ दे, बच्चों की चिंता छोड़ दे, पति की चिंता छोड़ दे, घर की चिंता छोड़ दे। और सच में वही सब संभाल रहे हैं और वही संभाल लेंगे। मैं गुरुजी से यही प्रार्थना करती हूँ, यही उनका शुक्राना करती हूँ कि हे मेरे मालिक, मेरी ज़िंदगी के मालिक, आपने ये मुझे नई ज़िंदगी बख्शी है, आप ही संभालो, क्योंकि मैं बिल्कुल हार मान चुकी हूँ, हर तरफ से हार चुकी हूँ। लेकिन गुरुजी, मेरे गुरु पा, लव you मेरे गुरु पा, आपने मुझे संभाला और आपने मुझे नया जीवन दिया है, आप ही संभाल लेंगे। मैंने अपनी हर चिंता गुरुजी के आगे रखी हुई है और वो सब संभाल रहे हैं। धीरे धीरे मेरी सेहत भी ठीक हो रही है और घर का माहौल भी थोड़ा ठीक होता जा रहा है। नहीं तो इन लॉज की तरफ से बड़ी प्रॉब्लम थी, उनको यही था कि ये बीमार तेरे गले पड़ी हुई है, इसको छोड़ दे, तू दूसरी शादी कर ले, या ऐसा कुछ मेरे सामने ही कहा जाता था। आप सोचो संगत जी कि मुझे क्या फील होता होगा कि इन लोगों ने तो जीते जी मुझे मार दिया हुआ है। कभी कहते इसका मेंटल सर्टिफिकेट बनाओ और इसको डाइवोर्स दे। बड़े बड़े बुरे हालात थे और मैं बिल्कुल टूट चुकी थी। कई बार तो मैं आत्महत्या करने की सोचती थी, लेकिन दो बच्चे हैं मेरे जिनकी वजह से मैं ऐसा नहीं कर पाई, क्योंकि माँ हूँ ना, कमज़ोर पड़ जाती हूँ कई बार। मुझे लगता है कि मेरे बिना मेरे बच्चों का, मेरे घर का क्या होगा। लेकिन गुरुजी अब हैं मेरे साथ, मुझे कोई चिंता नहीं है। मैं बार बार यही शुक्राना करती हूँ गुरुजी, इस तरह से मुझे संभाला है, अपनी सारी संगत को, अपने सारे बच्चों को संभालिए, उन सबके कष्ट दूर कीजिए। और मैं यही कहती हूँ कि सब विश्वास करें, गुरुजी सब करते हैं, जो हम सोचते हैं वो भी, और जो हम सोच भी नहीं पाते वो भी सब करते हैं। आज मेरे साथ जो हो रहा है, अच्छा अच्छा हो रहा है, वो मैंने कभी सोचा नहीं था, लेकिन आज गुरुजी मुझे सब कुछ दे रहे हैं। धीरे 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 वो कहते हैं कि मैं तेरे से कष्ट काट रहा हूँ, तेरे कर्म काट रहा हूँ, टाइम लगेगा, जल्दी मत कर, जल्दी मत कर। और कई बार मुझे गुरुजी ने तितली रूप में दर्शन दिए हैं, कबूतर रूप में दर्शन दिए हैं। अब परसों मैं कहीं जा रही थी तो मुझे मोर रूप में दर्शन हुए और मैं इतनी खुश हुई, इतना सुंदर मोर मैंने पहली बार देखा, रास्ते में पेड़ पर बैठा हुआ था। मैं इतनी गदगद हो गई, मुझे लगा गुरुजी मेरे साथ हैं। एक बार संगत जी मैं कहीं जा रही थी तो मैंने ऐसे ही बोला, गुरुजी अगर आप मेरे साथ हो तो मैं जिस मेटाडोर में बैठी हूँ, आप यहाँ से अगर आओगे मेटाडोर में तो मैं समझूंगी आप मेरे साथ रहते हो हमेशा। और पता नहीं कहाँ से संगत जी एक येलो कलर की बटरफ्लाई आई, मेरे आगे से होके खिड़की से आके निकली, मेटाडोर के बीच से होते हुए ड्राइवर वाली सीट से आगे से होके वो बाहर चली गई। और जैसे ही मैंने देखा मेरे आंसू निकले, मैंने कहा गुरुजी आप यहाँ भी मेरे साथ हो। और इस तरह से मैंने फिर माफ़ी मांगी, मैंने कहा मैं आपको परख नहीं रही हूँ, बस ये सोच रही हूँ कि आप मेरे साथ हो कि नहीं हो, आप तो हमेशा मेरे साथ हो। और इसी तरह से एक बार संगत जी मैं जा रही थी कहीं तो मेरे हाथ से ब्रेसलेट टूट के गिर पड़ा और मैं डर गई। मैंने कहा ये क्या हुआ, कुछ अनहोनी ना हो जाए, क्योंकि मैं जॉब करती हूँ और मुझे सफ़र करना पड़ता है। पहले तो मैं 6-6 महीने छुट्टी लेके रहती थी, मुझे पे भी नहीं मिलती थी, लेकिन अब मैं गुरुजी की दया से अब मैं धीरे धीरे मेरे हालत जो है वो सुधर रही है और मेरी सेहत भी ठीक हो रही है। और इसी तरह से मैं सफ़र अभी भी करती हूँ और मुझे गुरुजी हर रूप में मेरे साथ हमेशा हमेशा मेरे साथ रहते हैं और मैं बहुत खुश होती हूँ। कई बार मैं बहुत जब परेशान हो जाती हूँ तो मैं गुरुजी का नाम लेती हूँ। कई बार मैं स्कूल के ग्राउंड में बैठी हुई गुरुजी को याद करती हूँ तो मेरे आसपास तितलियाँ जो हैं वो आना शुरू हो जाती हैं, कभी ब्राउन कलर में, कभी वाइट कलर में। और सबसे प्यारी जो मेरी है जो मुझे अच्छी लगती है वो येलो कलर में, क्योंकि वही मुझे पहली बार उसी रूप में गुरुजी ने दर्शन दिए थे। और अभी भी संगत जी येलो कलर की तितली मेरे साथ आसपास कहीं ना कहीं मुझे मिल ही जाती है, तो मेरा मन बहुत प्रसन्न हो जाता है कि गुरुजी मेरे साथ हैं। तो ये मेरा शुक्राना सत्संग था। गुरुजी ने बार बार मुझे यही कहा कि शुक्राना सत्संग कर, फिर देख तुझे कैसे ब्लेसिंग्स आती हैं। लेकिन मुझे रिकॉर्ड करना नहीं आता था, अब मैंने बेटी से सीखा है और आज मैं पहला अपना सत्संग शेयर कर रही हूँ। और मैं ये चाहती हूँ कि जिसको भी जो भी प्रॉब्लम है गुरुजी पर विश्वास करें, उनको माने, उनसे मांगे नहीं, उनको माने। गुरुजी सब सुनते हैं, जो हम बोलते हैं वो भी सुनते हैं, जो हम नहीं बोलते वो भी सुनते हैं। और ये सच है कि जो हमारे लिए सही होता है गुरुजी वो करते हैं, जो हम मांगते हैं, जो हम चाहते हैं वो ऐसे नहीं, वो अपने तरीके से करते हैं। और अब गुरुजी का कई बार मुझे मैसेज आया है कि जो लोग तेरे लिए सही नहीं है, तेरे लिए अच्छे नहीं है, मैं तुझे उनसे दूर कर दूंगा, तेरे सारे संकट काट दूंगा। ये गुरुजी की ब्लेसिंग्स हैं जो आज मैं ज़िंदा हूँ, आज मैं अपना सत्संग शेयर कर रही हूँ। और मैं यही चाहती हूँ कि गुरुजी अपने ब्लेसिंग्स ऐसे ही मेरे पे बनाए रखना, हमेशा मेरे साथ रहना और मेरे परिवार पर, क्योंकि मैं चाहती हूँ मेरा परिवार टूटे नहीं और मेरा परिवार ठीक रहे, मैं ठीक रहूँ और आपकी ब्लेसिंग्स मेरे पे बनी रहे और मैं हमेशा मेरे साथ रहना। जिस तरह से आपने मुझे 1 साल से संभाला है वैसे ही आप आगे भी संभाले रखना, क्योंकि मैं हार चुकी हूँ, हार मान चुकी हूँ, लेकिन मुझे अपने गुरु पा पे पूरा भरोसा है। अब ये गुरु पा शुक्राना guruji, अनंतम अनंतम शुक्राना guruji, हर सांस का शुक्राना guruji, लख लख शुक्राना guruji. संगत जी, मेरे से सत्संग शेयर करते हुए अगर कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ करें। जय guruji, शुक्राना guruji. मैं guruji का मंत्र जाप करके अपना सत्संग जो है वो ख़त्म करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। अनंतम अनंतम शुक्राना guruji. ये मेरे गुरु सब पे अपनी ब्लेसिंग्स बनाए रखना, सबकी रक्षा करना, सबके साथ रहना। जय guruji, शुक्राना guruji.
संगत जी, आज हम आपको श्री रुद्र संहिता का द्वितीय खंड का 11वां अध्याय पढ़कर सुनाएंगे। ब्रह्मा जी की काली देवी से प्रार्थना। नारद जी बोले, पूज्य पिताजी, विष्णु जी के वहां से चले जाने पर क्या हुआ? ब्रह्मा जी कहने लगे कि जब भगवान विष्णु वहां से चले गए तो मैं देवी दुर्गा का स्मरण करने लगा और उनकी स्तुति करने लगा। मैंने माँ जगदम्बा से यही प्रार्थना की कि वे मेरा मनोरथ पूर्ण करें। वे पृथ्वी पर अवतरित होकर भगवान शिव का वर्णन कर उन्हें विवाह बंधन में बांधें। मेरे अन्य भक्ति स्तुति से प्रसन्न हो योग निंद्रा चामुंडा मेरे सामने प्रकट हुई। उनकी कंजल सी क्रांति रूप सुंदर और दिव्य था। वे चार भुजाएं वाले शेर पर बैठी थी। उन्हें सामने देख मैंने उनको अत्यंत नम्रता से प्रणाम किया और उनकी पूजा उपासना की। तब मैंने उन्हें बताया कि देवी भगवान शिव रुद्र रूप में कैलाश पर्वत पर निवास कर रहे हैं। वे समाधि लगाकर तपस्या में लीन हैं। वे पूर्ण योगी हैं। भगवान रुद्र ब्रह्मचारी हैं और वे गृहस्थ जीवन में प्रवेश नहीं करना चाहते। वे विवाह नहीं करना चाहते। अत्यंत आप उन्हें मोहित कर उनकी पत्नी बनना स्वीकार करें। हे देवी, स्त्री के कारण ही भगवान शिव ने मेरा मजाक उड़ाया है और मेरी निंदा की है, इसलिए मैं भी उन्हें स्त्री के लिए आज तक देखना चाहता हूँ। देवी, आपके अलावा कोई भी इतना शक्तिशाली नहीं है कि वह भगवान शंकर को मोह में डालें। मेरा आपसे अनुरोध है कि आप प्रजापति दक्ष के यहाँ उनकी कन्या के रूप में जन्म लें और भगवान शिव का वर्णन कर उन्हें गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कराएं। देवी चामुंडा बोली, हे भरा, भगवान शिव तो परम योगी हैं, भला उनको मोहित करके तुम्हें क्या लाभ होगा? इसके लिए तुम मुझसे क्या चाहते हो? मैं तो हमेशा से ही उनकी दासी हूँ। उन्होंने अपने भक्तों का उद्धार करने के लिए ही रुद्र अवतार धारण किया है। यह कहकर वे शिवजी जी का स्मरण करने लगी। फिर वे कहने लगी कि यह तो सच है कि कोई भगवान शिव को मोह माया के बंधनों में नहीं बांध सकता। इस संसार में कोई भी शिवजी जी को मोहित नहीं कर सकता।
मुझ में भी इतनी शक्ति नहीं है कि उन्हें उनके कर्तव्य पथ से विमुख कर सकूं। फिर भी आपकी प्रार्थना से प्रसन्न होकर मैं इसका प्रयत्न करूंगी, जिससे भगवान शिव मोहित होकर विवाह कर ले। मैं सती रूप धारण कर पृथ्वी पर अवतरित होऊंगी। यह कहकर देवी वहां से अंतर्धान हो गई। संगत जी, कल के सत्संग में हम आपको श्री रुद्र संहिता का द्वितीय खंड का 12वां अध्याय पढ़कर सुनाएंगे। जय guruji, शुक्राना guruji.
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ जरूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय guruji.